आपका पहला सवाल है, नरेंद्र मोदी जी कितने पढ़े लिखे हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए आठवीं पास, बी दसवीं पास, सी बारहवीं पास, डी एम पास। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी एम पास। आपका दूसरा सवाल है, किस जीव के ऊपर पेट्रोल डालने से वह मर जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए नेवला, बी बिच्छू, सी सांप, डी मछली। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी बिच्छू। आपका तीसरा सवाल है, देश के लोग बिल्ली की पूजा करते हैं। आपके ऑप्शंस हैं ए मिस्र देश, बी भारत देश, सी नेपाल देश, डी श्रीलंका देश। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए मिस्र देश। आपका चौथा सवाल है, वैसलीन वैसलीन किस देश की कंपनी है? आपके ऑप्शंस हैं A Canada, B Bharat, C America, D Africa. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अमेरिका। आपका पांचवा सवाल है, भारत की सबसे मीठे पानी की झील कौन सी है? आपके ऑप्शंस हैं ए चिल्का झील, बी वुलर झील, सी डल झील, डी यह सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी वुलर झील। आपका छठा सवाल है, भारत के किस राज्य में रावण का मंदिर है? आपके ऑप्शंस हैं A Karnataka, B Orissa, C Assam, D Rajasthan. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी राजस्थान। आपका सातवां सवाल है, भारत में सबसे ज्यादा नारियल कहाँ पाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं A Assam, B Maharashtra, C Kerala, D Orissa.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी केरल। आपका आठवां सवाल है, विश्व का सबसे ताकतवर फल कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं ए आम, बी केला, सी कीवी, डी अनार। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कीवी। आपका नौवां सवाल है, तितली का जीवन काल कितने दिनों का होता है? आपके ऑप्शंस हैं ए दस से बारह दिनों का, बी तेरह से पंद्रह दिनों का, सी तीस से पैंतालीस दिनों का, डी पैंतीस से बावन दिनों का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी तीस से पैंतालीस दिनों का। आपका दसवां सवाल है, किस जानवर की जनसंख्या भारत में सबसे अधिक है? आपके ऑप्शंस हैं ए बिल्ली, बी कुत्ता, सी मछली, डी बंदर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मछली। आपका ग्यारहवां सवाल है, सूर्य सबसे पहले कौन से देश में उदय होता है? आपके ऑप्शंस हैं A New Zealand, B Korea, C Bharat, D चीन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए न्यूजीलैंड। आपका बारहवां सवाल है, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? आपके ऑप्शंस हैं A Indira Gandhi, B Kalpana Chawla, C Sheila Dikshit, D Kiran Bedi. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कल्पना चावला। आपका तेरहवां सवाल है, पेठा नगरी के नाम से किस नगर को जाना जाता है? आपके ऑप्शंस हैं A Meerut, B Agra, C Shimla, D Kashmir.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी आगरा। आपका चौदहवां सवाल है, कौन सा जीव भूख लगने पर कंकर पत्थर सब खा लेता है? आपके ऑप्शंस हैं ए मोर, बी हंस, सी कोयल, डी शुतुरमुर्ग। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी शुतुरमुर्ग। आपका पंद्रहवां सवाल है, मनुष्य के शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती है? आपके ऑप्शंस हैं ए 210, बी 202, सी 206, डी 208। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 206। आपका सोलहवां सवाल है, कौन सी सब्जी खाने से 300 से अधिक बीमारी ठीक हो जाती है? आपके ऑप्शंस हैं ए गोभी, बी करेला, सी सहजन, डी सोयाबीन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी सहजन। आपका सत्रहवां सवाल है, कौन सी गैस फूलों का रंग उड़ा देती है? आपके ऑप्शंस हैं A argon, B helium, C nitrogen, D chlorine. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी क्लोरीन। आपका अठारहवां सवाल है, विश्व में सबसे ज्यादा हथियार किस देश के पास है? आपके ऑप्शंस हैं A Bharat, B America, C रूस, डी नेपाल। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी अमेरिका। आपका अठारहवां सवाल है, मनुष्य के चेहरे में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए 10 हड्डियां, बी 12 हड्डियां, सी 14 हड्डियां, डी 17 हड्डियां।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चौदह हड्डियां। आपका बीसवां सवाल है, नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपके ऑप्शंस हैं ए शक्तिशाली होना, बी छुट्टी दे देना, सी छूट जाना, डी भाग जाना। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी भाग जाना। आपके लिए सवाल है, चंद्रशेखर आजाद का जन्म कहाँ पर हुआ था? आपके ऑप्शंस हैं A Kolkata, B Patna, C Delhi, D Madhya Pradesh. दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आप लोग कमेंट करिए और वीडियो के अंत में अपना टोटल स्कोर जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए सवालों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।